Hello students, model paper third solve करना स्टार्ट करेंगे आज। मॉडल पेपर सेकंड हमने solved कर लिया है, सिर्फ बड़े क्वेश्चंस बचे हैं। वो हम बड़े क्वेश्चंस सारे एक साथ, जो भी कुछ इम्पोर्टेंट चैप्टर हैं उनके सबके एक साथ solved करेंगे। तो ये मॉडल पेपर थर्ड को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने मॉडल पेपर सेकंड का वीडियो नहीं देखा है वो वीडियो ज़रूर देखें। तो और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन, जो पहले जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन है पहले, तो ए बी सी डी वाले जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, तो ये क्वेश्चन हम देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है बारह और पंद्रह का लेसेप और मैसेप यानी एच सी एफ और एलसीएम क्या होगा। तो पहले एलसीएम है, बाद में एच सी एफ है, तो एलसीएम और एच सी एफ निकालने का तरीका क्या है, देखो ये तरीका बताया हुआ है कि पहले हमको फैक्टर करने होते हैं गुणनखंड, कि बारह और पंद्रह के हमने फैक्टर कर दिए, दो का भाग दिया, फिर दो का, फिर तीन का, ऐसे ही इसके भी कर दिए। और उसके बाद इनके फैक्टर को ऐसे लिख देते हैं। लिखने के बाद जो कॉमन है उस पर गोला लगाएँगे। जो कॉमन है वो तो होता है मैसे, और मैसे के अलावा जो बच गया, एक तो मैसे और मैसे के अलावा जो बच गया उन सब का मल्टीप्लिकेशन। तो ये तीन दूना छः, छः दूना बारह और बारह पंजे साठ। तो एलसीएम या लेसे हो गया साठ और एच सी एफ हो गया तीन। तो कौन सा option? Option number first. Next, यदि बहुपद पाँच एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस के का एक शून्यक दूसरे का व्युत्क्रम हो, एक शून्यक दूसरे का व्युत्क्रम हो तो के का मान, देखो दो शून्यक है, एक शून्यक है अल्फा और दूसरा शून्यक व्युत्क्रम। व्युत्क्रम का मतलब है वन अपॉन अल्फा। इनका कंसेप्ट क्या होता है कि जब भी दो शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं तो इन शून्यकों का जो गुणनफल है वो एक के बराबर होता है हमेशा, और शून्यकों का गुणनफल बहुपद में से होता है। हम जो हमने पहले कंसेप्ट पढ़ा है कि शून्यकों का गुणनफल होता है अल्फा गुणा बीटा, और ये सी बटा ए के बराबर होता है, और यहाँ पे सी का मान है के और ए का मान है पाँच, तो ये बराबर होगा एक के, और इससे हम लिख सकते हैं कि के बराबर होगा पाँच, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट। प्रथम पाँच समप्राकृतिक संख्याओं का माध्य, समप्राकृतिक यानी कि प्राकृत संख्याएँ और सम, तो प्रथम पाँच सम संख्याएँ होती हैं। देखो सम, प्राकृतिक जो संख्याएँ या नेचुरल नंबर एक दो तीन इस तरह से होते हैं, लेकिन उसमें से भी कौन से लेने हैं, सम।
तो सम संख्याएँ होती हैं दो, चार, छः, आठ और दस। ये पांच संख्याएं और सबका माध्य चाहिए तो पांच का ही भाग लगा देंगे। तो ये जोड़ेंगे हम, ये हो गए दस, दस, बीस और तीस, तीस बटे पाँच यानी कि छः, तो माध्य हो गया सिक्स। अगला है यदि सिक्स एक्स प्लस वाई बराबर दस, तो इसको संतुष्ट करने वाला युग्म, तो इसको इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे चेक करते हैं कि जो एक्स और वाई के मान है वो रख के देख लेंगे कि जैसे यहाँ पे हमने रखा एक्स बराबर वन रखेंगे तो ये सिक्स इंटू वन सिक्स हो गया, और वाई की जगह चार रखेंगे तो छः और चार दस, तो यही इसको संतुष्ट कर रहा है, तो ये आंसर हो गया। समांतर श्रेणी का कौन सा पद दो सौ दस है? कौन सा पद, जब भी ऐसे लिखा है कौन सा पद, तो उसको हम हमेशा एनवा पद मानते हैं कि कौन सा पद है एनवा, जो क्या है दो सौ दस। उसके अलावा ये सीरीज दी हुई है जिसमें पहला पद जिसको ए लिखते हैं वो एक इक्कीस है और इसका सार्वंतर है, सार्वंतर कहते हैं, लिखते हैं हम डी से और निकालते कैसे हैं दूसरे में से पहला घटा के, तो बयालीस में से इक्कीस घटाएंगे तो इक्कीस ही इसका सार्वंतर है। ये इक्कीस का पहाड़ा चल रहा है। अब ये ये चीज़ें हमको पता चल गई। पूछा है कौन सा, इसका मतलब हमको चाहिए एन का मान कि कौन से नंबर का पद है ये। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला रखेंगे ए एन बराबर A plus N minus one गुणा डी। ए एन का मान है दो सौ दस, ए का मान है इक्कीस, एन का मान ज्ञात करना है और डी का मान है वापस से इक्कीस। हल करेंगे, देखो इसको हल करेंगे तो ये हम यहाँ से इसको और सरल कर सकते हैं। तो ये दो सौ दस इक्कीस प्लस इक्कीस एन माइनस इक्कीस, तो इक्कीस में से इक्कीस ये कैंसिल हो जाएगा और एन बराबर आएगा दो सौ दस बटा इक्कीस यानी कि दसवां पद, तो एन बराबर दसवां। अगला है त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ में ए बराबर पचास, बी बराबर सत्तर, सी बराबर साठ। दो त्रिभुज हैं, देखो दो त्रिभुज हैं, दोनों त्रिभुज बनाएंगे हम। एक त्रिभुज है ए बी सी और एक त्रिभुज है डी ई एफ। तो जैसे यहाँ पे लिखते हैं कि ये ए बराबर है पचास और डी ई एफ में पचास कहाँ है, एफ पर। तो जैसे यहाँ पे पचास है तो यहाँ पे हम पचास डिग्री ही लेंगे कि ये पचास है यहाँ पे, और इसमें ये ए बी और ये सी, यहाँ पे बी पे सत्तर है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं सत्तर और यहाँ पे सी पे साठ है। अब देखते हैं देखो, और यहाँ पे ये साठ। अब डी ई एफ में डी पे साठ डिग्री है, यानी कि यहाँ पे डी आएगा, और ई पे सत्तर है तो सत्तर पे ई लिख देंगे, और एफ पे पचास है तो यहाँ पे एफ लिखेंगे, यानी कि जो ए बी सी है वो एफ ई डी के बराबर होगा। तो देखते हैं कहाँ पे लिखा हुआ है, A B C F E D last option में, इस तरह से देखना है। बिंदु पाँच कॉमा माइनस दो की एक्स अक्ष से दूरी, एक्स अक्ष से दूरी वाई निर्देशांक होती है और दूरी को हमेशा प्लस में लिखते हैं, इसलिए वाई अक्ष एक्स अक्ष से दूरी दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन स्क्वायर पचास प्लस कॉस स्क्वायर पचास बराबर एक। तो ये sine square plus cos square ये मान होता है एक के बराबर, और एक प्लस एक ये हो गया दो। एक सीधी खड़ी छड़ की लंबाई उसकी परछाई में तीन अनुपात एक का अनुपात है, उस समय सूर्य का उन्नयन कोण। तो इसको करने का तरीका क्या है कि एक तो सीधी छड़ है और एक उसकी परछाई है, कि छड़ की लंबाई और परछाई की ये रूट तीन और एक में है, तो उन्नयन कोण, उन्नयन कोण यहाँ पे बनता है ये थीटा। अब ये लंब है और ये आधार, लंब और आधार में रिलेशन हमेशा टेन थीटा से मिलता है कि टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, तो ये अंडर रूट तीन बटा एक और अंडर रूट तीन आ गया ये, और टेन थीटा में ये मान होता है साठ डिग्री का, तो थीटा बराबर आ जाएगा साठ डिग्री और उन्नयन कोण हो गया साठ डिग्री। ठीक है, तो सारणी के मान याद होने चाहिए, सारणी जब तक याद नहीं होगी तब तक हम ये वाले सवाल नहीं कर सकते। संचयी बारंबारता सारणी का उपयोग होता है, तो ये माध्य माध्यिका बहुलक वाला जो प्रश्नावली है उसका क्वेश्चन है। संचयी बारंबारता हम बनाते हैं माध्यक निकालने के लिए, तो इसको भी याद रखेंगे। यदि वृत्त का व्यास दो जीवाओं में से प्रत्येक को समद्विभाजित करें तो जीवाएँ होंगी। देखो कैसे करेंगे इसको, तो देखो ये कोई वृत्त है, ये वृत्त हमने बना लिया कि ये कोई वृत्त है, और क्या दिया हुआ है कि वृत्त का व्यास दो जीवाओं में से प्रत्येक को समद्विभाजित करता है, यानी कि मान लिया एक जीवा ये है और एक जीवा ये है, ये हमने दो जीवाएँ बना ली कि ये आधा आधा बांटता है इसको भी और इसको भी, तो आधा आधा बांटेगा तो इन जीवाओं में क्या रिलेशन होना चाहिए कि देखो आधा आधा कब बांटेगा, जब जीवाएँ बिल्कुल इसके बराबर में बने, कि इस तरह से हम जितनी भी जीवाएँ बनाएँगे तो सारी जीवाएँ आधी आधी बटेंगी, तो ये जितनी भी जीवाएँ हैं वो कैसी हैं एक दूसरे के समांतर।
एक ठोस अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का व्यास, अगर त्रिज्या तीन पॉइंट पाँच है तो व्यास त्रिज्या का डबल होता है और तीन पॉइंट पाँच का डबल होता है सात। दो पासों को उछालने पर उनके अंकों का योग सात या ग्यारह आने की प्रायिकता। तो इस क्वेश्चन को देखो, दो पासे हैं, उछालने पर अंकों का योग या तो सात या ग्यारह। तो देखो सात और ग्यारह के क्या क्या तरीके हैं। देखो दो पासे उछालने पर जो कुल कंडीशन बनती है वो तो बनती है छत्तीस, और अब अंकों का योग सात या ग्यारह, तो देखो सात आने के तरीके हैं कि एक और छः आ जाए या छः और एक आ जाए, ऐसे ही दो और पाँच आ जाए या पाँच और दो आ जाए या तीन और चार या चार और तीन। तो ये तरीके हैं सात योग आने के। एक ग्यारह योग आए तो भी हमको प्रायिकता उसके साथ ही लेनी है। तो ग्यारह योग कब आएगा? जब यहाँ पे या तो पाँच और छः आए या छः और पाँच आए। तो मीन्स कुल कितनी कंडीशन? एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, यानी कि जो प्रायिकता होगी वो होगी आठ बट्टा छत्तीस। सरल कर सकते हैं इसको, ये आठ बटा छत्तीस कहीं नहीं है इसमें। चार का भाग लगाएंगे, चार दूना आठ और चार नाम छत्तीस, तो ये ऑप्शन नंबर सही करेक्ट। यदि समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए बराबर दो, सार्वंतर डी बराबर आठ, एन पदों का योगफल यानी कि एस एन बराबर नब्बे, तो एन का मान होगा। एस एन बराबर दिया हुआ है एन पदों का योग, तो हम एस एन का फॉर्मूला लगा देंगे। एस एन का फॉर्मूला होता है ए एन बटा दो two A plus N minus one into D. तो यहाँ पे योग दिया हुआ है हमको कि योग कितना है नब्बे, एन का मान नहीं पता है, और टू ए यानी कि four plus N minus one into eight, इसको यहाँ पे गुणा कर देंगे, वन एटी बराबर four N plus eight N minus eight, इस सबको हमने सरल कर दिया। ये अंदर गुणा होगा, ये एट एन स्क्वायर हो जाएंगे और ये हो जाएंगे एट एन। और सरल करेंगे देखो इसको, तो ये इसको भी इधर ले जाते हैं, तो ये हो जाएगा एट एन स्क्वायर, ये माइनस के फोर एन और ये माइनस के वन एटी बराबर ज़ीरो। ये समीकरण बन गई। इसमें हम चार का भाग लगा सकते हैं, चार का भाग लगाएंगे तो ये बनेगी two N square minus N, और यहाँ पे और भाग लगाएंगे चार का, तो ये चार चौके सोलह और दो बचेंगे चार पंजे बीस।
अब ये समीकरण बन गई एन में। तो एक तरीका तो ये है कि इस द्विघात समीकरण को हम हल करें और फिर एन का मान निकालें, और एक तरीका ये भी है कि हम एन के मान अब हमको यहाँ पे पता है, अगर अब हम एन के मान यहाँ रख के देख सकते हैं कौन सा समीकरण को संतुष्ट करता है। तो देखो यहाँ पे हम मान रखेंगे तो ये जो ऑप्शन है थ्री रखेंगे तो थ्री का square nine, nine into two, नौ दूना अट्ठारह हो गया, अट्ठारह और प्लस के और माइनस के तीन और माइनस के पैंतालीस बराबर नहीं हुआ, जीरो नहीं हुआ। यहाँ पे हम पाँच रखेंगे तो देखो दो और पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, माइनस पाँच और माइनस पैंतालीस, ये हो गए पचास, ये भी हो गए माइनस के पचास और ये आएगा जीरो, यानी कि पाँच जो मान है वो इस समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो इस तरह से हम ऑप्शन से भी एपिसोड वाले क्वेश्चन तो कुछ हद तक ऑप्शन से भी चेक कर सकते हैं। तो ये हमारा जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है वो फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अब इसके जो ये क्वेश्चन है रिक्त स्थान, ये भी हम सॉल्व कर लेते हैं अभी कि ये ए पी का प्रथम पद है ए, ए बराबर पाँच सार्वंतर है, तो तीसरा पद, तीसरा पद कैसे लिखा जाता है कि, कि कोई भी ए पी है उस ए पी को ऐसे लिखते हैं पाँच। अब ये पाँच पहला पद है, अब दो दो घटते हुए जाएंगे तो दो घटेंगे इसमें तो तीन बचेंगे, फिर दो घटेंगे तो एक बचेंगे, यानी कि ए थ्री बराबर आएगा एक। इस तरह लिख सकते हैं। फाइव कॉट स्क्वायर थीटा और five minus five cosec square theta का मान देखो ये एक सर्वसमीका है जो लिखवाई हुई है, cot square theta minus cosec square theta. यहाँ पे हम ये मान जानते हैं कि ये कॉसेक एक मान हमने सर्वसमीका पढ़ी थी कि cosec square theta minus cot square theta बराबर एक होता है। अब ये उल्टा लिखा हुआ है, इसका मतलब ये माइनस एक के बराबर होगा, तो ये गुणा होके हो जाएगा माइनस का पाँच। गोले का संपूर्ण पृष्ठ फोर पाई आर स्क्वायर होता है। प्रथम दस समप्राकृत संख्याओं का माध्य, तो प्रथम दस समप्राकृत संख्या यानी कि दो, चार, छः, आठ और दस, ये तो पाँच हो गई, दस लेनी है तो बारह, चौदह, सोलह, अठारह और बीस, ये दस, टोटल दस संख्याएं हो गई। इन सबको जोड़ के जितनी संख्याएं हैं यानी कि दस का ही भाग लगा देंगे। इन सब का टोटल करेंगे तो टोटल आएगा एक सौ दस और एक सौ दस में हम दस का भाग लगाएंगे तो माध्य आ जाएगा ग्यारह। यदि कोई प्रेक्षण वर्ग की उच्च सीमा में आता है, यदि कोई प्रेक्षण वर्ग की उच्च सीमा में आता है तो उसे तो उसे अगले वर्ग में लेते हैं। इसका सॉल्यूशन मतलब कैसे समझना है इसको कि जैसे ये माध्य माध्यिका बहुलक वाले चैप्टर का क्वेश्चन है कि जैसे वर्ग लिखे हैं दस से बीस और बीस से तीस, तो अब जैसे कोई प्रेक्षण है बीस, तो अब वो बीस को कहाँ काउंट करेंगे, इसमें या इसमें? तो अगर वो किसी के बड़े उच्च प्रेक्षण वर्ग की उच्च सीमा में है, यानी कि उच्च सीमा यानी कि यहाँ पे बीस, तो उसको यहाँ ना लेके यहाँ लेते हैं, अगले वर्ग, अगले वर्ग में लेते हैं। तो यहाँ पे लेंगे इसको कि अगले वर्ग में लेते हैं। एक मिनट की सुई, एक मिनट में घंटे की सुई द्वारा घूमा गया कोण एक मिनट में, तो देखो ये एक मिनट की सुई, मिनट की सुई जो होती है वो पूरा चक्कर लगाने में, जैसे यहाँ से और पूरा चक्कर लगाने में इसको बारह घंटे लगते हैं। यानी कि जो पूरा कोण जो यहाँ सेंटर पे ये पूरा घूमेगी, पूरा कोण तो होता है तीन सौ साठ डिग्री का, इसको घूमने में एक घंटे में तो ये एक घंटे में घूमेगी, मीन्स एक घंटे में जो कोण बनाएगी वो तो हम बारह घंटे में चक्कर काटने के बाद इसका तीन सौ साठ डिग्री कंप्लीट होता है। तो एक घंटे में तो जो इसका कोण बनेगा वो बनेगा तीन सौ साठ डिग्री बटे बारह। अब ये तो है एक घंटे में बनाया गया कोण कि तीन सौ साठ में ये बारह घंटे में कवर करती है तीन सौ साठ डिग्री का, तो एक घंटे में कितना करेगी, तीन तीन सौ साठ बटे बारह। लेकिन कितना कोण चाहिए, मिनट, एक मिनट में बनाया हुआ, तो एक इसको हम मिनट में चेंज करेंगे, तो मिनट में चेंज करने के लिए साठ का भाग लगा देते हैं। तो भाग लगाएंगे तो देखो यहाँ पे ये होगा तीस डिग्री बटे साठ और इसमें और दो का भाग लगाएंगे तो ये आएगा एक बटा दो डिग्री, यानी कि एक घंटे की जो सुई होती है वो एक मिनट में आधा डिग्री कोण बनाती है। अगला क्वेश्चन, यदि पी ई डैश नहीं की प्रायिकता जीरो पॉइंट नब्बे है तो पी ई की प्रायिकता, ये प्रायिकता हमेशा एक में से घटा के आती है कि एक में से जो दी हुई है जीरो पॉइंट नब्बे तो ये बचेगी जीरो पॉइंट दस। ये ई की प्रायिकता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई। ई और ई नहीं, इन दोनों का एक ही पैटर्न है कि ई दिया हुआ है तो ई नहीं ज्ञात करने के लिए एक में से घटा दो, और ई नहीं दिया हुआ है तो ई ज्ञात करने के लिए भी एक में से घटा दो, तो आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट दस। तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप और अब ये रिक्त स्थान सॉल्व हो गए। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो ये बाकी क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड के जितने भी पार्ट हैं ये सारे सॉल्व करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।